हाँ जी बच्चों, गुड मॉर्निंग। जैसा कि मैंने बोला था, मैं आपके लिए रिवीजन टेस्ट पेपर जो कि नवंबर 2020 के लिए आया है लेकर आऊँगा, और आज पूरा की पूरा एक एक क्वेश्चन डिस्कशन करेंगे रिवीजन टेस्ट पेपर का। तो अभी हम लोग स्टार्ट करेंगे। हाँ जी, बात होगी किस पे? RTP रिवीजन टेस्ट पेपर। और रिवीजन टेस्ट पेपर कौन सा वाला? नवंबर 2020। बहुत सारे बच्चों का मेरे पास मैसेज आ रहा था अभी कि सर आरटीपी में एक आध क्वेश्चन, एक दो क्वेश्चन बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा है। तो अब मैं ये सोचा क्यों एक दो क्वेश्चन करें, पूरा ही आरटीपी कर लेते, जितना भी होगा दो डेढ़ दो घंटे में हो जाएगा तो हो जाएगा, ख़त्म करते। एटलीस्ट आईसीएआई हमारे इंस्टीट्यूट ने आरटीपी इश्यू किया तो देखने का तो बनता ही बनता है। तो चलो ठीक है, स्टार्ट कर रहे हैं। स्टार्ट कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर वन। ये है आपके सामने क्वेश्चन नंबर वन, और क्वेश्चन नंबर वन आया है बॉन्ड वैल्यूएशन से। अच्छा क्वेश्चन आया, नया क्वेश्चन बिल्कुल। हालांकि ऐसा है नहीं है कि इसको कर नहीं सकते थे, पर थोड़ा थोड़ा कहीं ना कहीं गड़बड़ है, जरा देखते क्या है। तो सुनोगे बेटे, लिखा टुडे बीइंग फर्स्ट, पहला क्वेश्चन आरटीपी बीइंग फर्स्ट जनवरी 2019। आ, फिर से बोल दूं, ये आरटीपी जो है न्यू सिलेबस की मैं बात कर रहा हूँ, न्यू सिलेबस, ठीक है। तो फर्स्ट जनवरी 2019 राम इज, आज कौन सी डेट है? आज है first January 2019। Ram is considering to purchase an outstanding corporate bonds face value rupees thousand that was issued on first January. बेटे बड़ी समस्या, सुनना ध्यान से। इश्यू कब किया गया था बॉन्ड? फर्स्ट जनवरी 2017। ये लो भाई, आज कौन सी डेट है? आज है एक एक दो हजार उन्नीस। इश्यू कब किया गया था? एक एक दो हजार सत्रह। मतलब सर कब? दो साल पहले। आज आप यहां खड़े हो, बीत चुका, दो साल बीत चुका, छोड़ देते हैं। और उस समय रेट ऑफ इंटरेस्ट कूपन कितना मिल रहा था? हमें कूपन मिल रहा था 9.5%। मतलब अगर बॉन्ड है 1000 का तो 1000 का 9.5% हमें इंटरेस्ट मिल रहा था। लाइफ कितनी है? 20 इयर्स, मतलब एक एक दो हजार सत्रह से दो हजार सत्ताईस, टू थाउजेंड थर्टी सेवन तक लाइफ बनती है। लेकिन बेवकूफ़ी है, यहाँ मैच्योरिटी की डेट उन्होंने बताया इकतीस दो हजार दिसंबर दो हजार सत्ताईस, फिर गड़बड़।
अब यार दिमाग घूमने वाली बात तो है कि यार क्वेश्चन क्या बोल रहा है भाई, समझ में नहीं आ रहा। यहाँ 20 साल लिख दिया और मैच्योरिटी डेट 31 दिसंबर 2027 बता रहे हो, ऐसे कैसे हो सकता है? तो सर कॉमन सेंस लगाते हैं ना, ये 10 साल होगा। चलो ठीक है, 10 साल होगा। 2 साल बीत चुके हैं तो बचा कितना बचा है सर? डेट कौन सी है? 31 दिसंबर 2027, ये भी गलत है। अगर मैं 31 दिसंबर 2027 काउंट करूं तो टोटल मिलाकर आज से, आज मतलब आज की डेट कौन सी है, एक एक, आज से ये काउंट करूं तो टोटल मिलाकर ईयर कितने होते हैं? 2019 पूरा लेंगे, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 9 साल। अजीब सा क्वेश्चन है, मतलब समझ में नहीं आ रहा, बोल क्या रहा 20 साल लाइफ है जबकि 20 साल है नहीं है। 2027 31 दिसंबर बताया है, अगर 31 दिसंबर 2026 बताता तो 10 साल समझ में आता। क्या करें, मैं डेट को बेस ले रहा हूं और हमारे लिए मैच्योरिटी डेट कितना है, 31 दिसंबर, मतलब कितना साल बाकी है, 9 साल बाकी है। इतना गड़बड़ कर रखा है, क्वेश्चन फ्रेम करने में ही गड़बड़ी है। सर आप इंस्टीट्यूट को चैलेंज कर रहे हो कि जी मैं इंस्टीट्यूट को चैलेंज नहीं कर सकता, बस मैं ये बता रहा हूँ कि ये समझना बड़ा मुश्किल है। अगर सॉल्यूशन मेरे साइड में ना हो तो फिर तो मेरे दिमाग, फिर पता नहीं मैं क्या करूँगा इस, क्योंकि यार कहीं कुछ भी लिखा हुआ कैसे मानोगे। चलो ठीक है, आगे चलते हैं। हाँ तो अभी फाइनल हो गया कि आज कौन सी डेट है, एक एक दो हज़ार उन्नीस, और बॉन्ड्स और कितने 9 साल और हमें इंटरेस्ट मिलेगा और 2027 में रिडीम्ड हो जाएगा। ठीक है, रेट ऑफ इंटरेस्ट हमें कूपन कितना मिल रहा है, साढ़े नौ percent. Since the bond was issued the interest rate have been on down side. Bond जब इश्यू किया तो कितना ब्याज मिल रहा था, साढ़े नौ परसेंट, हम तो खुश थे। लेकिन यार मार्केट में, मार्केट की स्थिति बिल्कुल खराब चल रही है और रेट ऑफ इंटरेस्ट गिर गया है और मुझे इस बॉन्ड से कितना मिल रहा है, साढ़े नौ परसेंट मिल रहा है ब्याज, जबकि मार्केट में रेट कम हो गया होगा। यही बोल रहा है, अगर मार्केट में इंटरेस्ट का रेट कम हो गया जबकि मैंने जो बॉन्ड होल्ड करके रखा, राम ने जो बॉन्ड होल्ड करके रखा है उस पर इंटरेस्ट मिल रहा है साढ़े साढ़े नौ परसेंट। सोच के बताओ बॉन्ड की वैल्यू आज एक एक दो हज़ार उन्नीस को ज़्यादा होगी कि कम होगी? ज़्यादा होगी ना यार, क्योंकि जो बॉन्ड्स मेरे पास है, जो बॉन्ड मेरे पास है इस पे तो मुझे कूपन ज़्यादा मिल रहा है, जबकि मार्केट में रेट कम है, मार्केट में रेट ऑफ इंटरेस्ट कम है, मुझे तो ज़्यादा मिल रहा है। तो इसकी वैल्यू बोलो क्या, क्या ज़्यादा होगी? हाँ, 2 साल बीत चुका है, ये महँगा बिक रहा होगा, यही बात यहाँ लिखा। Since the bond was issued, the interest rate have been on downside, it is now selling. अभी जो बिक रहा है ये मार्केट में वो एक सौ पच्चीस रुपये पचहत्तर पैसे पर बॉन्ड प्रीमियम पर बिक रहा है। ठीक है, ओके सर, और जो भी खरीदा बेचा जा रहा होगा, सुनना ध्यान से मैं क्या बोल रहा हूँ, उन्होंने भी तो इंट्रिंसिक वैल्यू निकाला होगा। इंट्रिंसिक वैल्यू याद है कैसे निकालते थे? सर इंट्रिंसिक वैल्यू ऐसे निकालते थे, सुनना ध्यान से मैं क्या बोल रहा हूँ। जो बॉन्ड हम परचेज कर रहे हैं इससे हमें फ्यूचर में जो मिलेगा, फ्यूचर में जो मिलेगा कूपन, उसको हम डिस्काउंटिंग करते थे। किससे? मार्केट में जो भी रेट ऑफ इंटरेस्ट है उससे, या फिर सिमिलर बॉन्ड का जो यील्ड है उससे, सिमिलर बॉन्ड्स का रेट ऑफ इंटरेस्ट से डिस्काउंटिंग करते थे, यही होता था। और इसी को हम क्या निकालते थे? इंट्रिंसिक वैल्यू। और मेरा ये मानना है कि ये जो वैल्यू है, ये जो वैल्यू बढ़ी हुई है बॉन्ड्स की, वो इंट्रिंसिक की वैल्यू होगी, ठीक है। Okay sir, determine the prevailing rate, बेटे इंपॉर्टेंट सुनना, determine the prevailing interest on the similar type of bond if it is held till maturity which shall be at par. ठीक है सर, क्या मांग क्या रहा वो साहब ये कह रहा आपसे, सुनना ध्यान से, वो कह रहा है देखो साहब आप इंट्रिंसिक वैल्यू निकालते थे, मैंने कहा हाँ। बोले इंट्रिंसिक वैल्यू हम आपको बता देते हैं। बोले कैसे? बोले इंट्रिंसिक वैल्यू हमने आपको बता दी एक सौ पच्चीस रुपये पचहत्तर पैसे ज़्यादा, मतलब ग्यारह सौ पच्चीस रुपये पचहत्तर पैसा इंट्रिंसिक वैल्यू। हमने कहा ठीक है, ये आज बॉन्ड की वैल्यू है। और आप कैसे निकालते थे? मैंने कहा इंट्रिंसिक वैल्यू आप बताते, हम ऐसे निकालते थे, हम इंटरेस्ट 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 उसको डिस्काउंटिंग, बोले इंटरेस्ट भी हम बता देते। तो मैंने कहा मांग क्या, बोले डिस्काउंटिंग रेट क्या होना चाहिए कि फ्यूचर में जो इंटरेस्ट मिलेगा, फ्यूचर में जो रिडीमेबल वैल्यू होगी उसकी प्रेजेंट वैल्यू निकालोगे तो वो आना चाहिए ग्यारह सौ पच्चीस रुपए। बताओ किस रेट से डिस्काउंटिंग करें, मतलब सिमिलर बॉन्ड जो है ना उसका यील्ड मांग रहा, उसका रेट ऑफ इंटरेस्ट मांग रहा। सर मांग क्या रहा है? आईआरआर मांग रहा है सर, यील्ड मांग रहा है, यील्ड। ओके सर, कैसे निकाला जाएगा आईआरआर? कैसे निकाला जाता है? हम जो फ्यूचर में इंटरेस्ट मिल रहा है उसको डिस्काउंटिंग करेंगे। कोई शक ही नहीं है कि साढ़े नौ परसेंट से कम ही होगा यील्ड, क्योंकि बॉन्ड प्रीमियम पर इश्यू है तो साढ़े नौ परसेंट से कम ही होगा। इतना तो यार सिक्योरिटी एनालिसिस में पढ़े होगे। सवाल है कि हम दो रेट से डिस्काउंटिंग करेंगे और डिस्काउंटिंग ऐसे करेंगे कि बॉन्ड की जो वैल्यू है वो इतनी आना चाहिए ग्यारह सौ पच्चीस रुपये पचहत्तर पैसे, या फिर आई जीरो आना चाहिए, कैश आउटफ्लो कैश इनफ्लो करेंगे जीरो आना चाहिए। अगर इंटरपोलेट करेंगे आंसर निकालेंगे। आईआरआर पढ़ा हुआ आपका, मैं समझा रहा हूँ। किस्मत से क्वेश्चन में ही रेट ऑफ इंटरेस्ट दे दिया छः परसेंट और आठ परसेंट, तो छः परसेंट और आठ परसेंट से इंटरपोलेट कर देंगे। देखते क्या लिखा, to determine prevailing rate of interest for the similar type of bonds. Answer पढ़ रहा हूं मैं। We shall compute the YTM. बिल्कुल वाईटीएम ही निकालना था, वाईटीएम निकालना है, ठीक है।
ठीक है सर। मैच्योर प्राइस कितना है? एक हज़ार है। इसके अलावा चेक करो, इसके अलावा इंटरेस्ट कितना है? नो डाउट पंचानवे रुपये इंटरेस्ट हो गया। ईयर्स कितना? नौ साल। नौ साल बेटे बताओ, यहाँ से कहीं से नौ साल नहीं दिख रहा है, पर चलो ठीक है, नाइन ईयर्स। और वैल्यू कितनी है? ग्यारह सौ पच्चीस रुपये पचहत्तर पैसे। और हमें क्या निकालना? हमें निकालना इंट्रिंसिक वैल्यू। और इंट्रिंसिक वैल्यू निकालोगे तो पहले डिस्काउंटिंग किससे करोगे? आठ, नहीं यार ये तो गलत लिखा, छः परसेंट और आठ परसेंट ऐसे होना चाहिए। हाँ, टारगेट क्या है? आज कितना पैसा जा रहा? आज जा रहा है ग्यारह सौ पच्चीस। तो आना भी कित, किस रेट से डिस्काउंटिंग करे कि आए भी ग्यारह सौ पच्चीस, जीरो लाना है, ठीक। तो जीरो पीरियड में जाएगा कितना? ग्यारह सौ पच्चीस। इसका छः परसेंट के हिसाब से भी और आठ परसेंट के हिसाब से भी प्रेजेंट वैल्यू निकालो। Ninety five, ninety five, ninety five, ninety five, ninety five, ninety five, आठ साल तक, और नाइन्थ ईयर में एक हज़ार और नाइन्टी फाइव। डिस्काउंटिंग किससे कर रहे हैं हम लोग? डिस्काउंटिंग सबसे पहले छः परसेंट से किया और फिर डिस्काउंटिंग किससे किया? आठ परसेंट से किया। छः परसेंट से एक सौ बारह, जीरो आना चाहिए। Cash outflow is equal, I R R निकाल रहा है, cash outflow is equal to cash inflow. और यहां भी क्या आना चाहिए? जीरो। ना तो एक छः परसेंट पे पॉजिटिव आ रहा है और आठ परसेंट पे नेगेटिव आ रहा है, तो हमारा जो यील्ड होगा, वाई टी एम होगा, वो छः से ऊपर होगा और आठ से कम होगा। इंटरपोलेट तो आपको आता ही होगा। हम लोग कैसे, इन्होंने भी किया, हम लोग कैसे करते थे? हम लोग इस तरह से करते थे। छः परसेंट पे बॉन्ड की वैल्यू आई है एक सौ बारह रुपये थर्टी सेवन पैसे। जैसे ही हम रेट बढ़ाते हैं तो ये माइनस में आ जाएगा thirty two point three six. It means हमने कितना परसेंट बढ़ाया? दो परसेंट। तो यहाँ वैल्यू कितनी होगी? एक सौ बारह point three seven plus thirty two point three six, one forty four point seven three. और हमें कितना चाहिए? हमें तो एक सौ बारह पॉइंट थ्री सेवन ही डाउन करवाना है। तो हम कैसे करते थे? सिक्स प्लस टू में चेंज कितना होता है? One forty four point seven three, जबकि हमें चेंज करना है one one two point three seven. Two divided by one forty four point seven three into one one two point three seven plus six, तो ये आगे बेटे seven point five five percent. मतलब सिमिलर बॉन्ड का रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना होना चाहिए? Seven point five five percent. ये देखो यार बेवकूफ़ी, इतना क्या है, ये तो मुझसे ज़्यादा कैलकुलेशन मिस्टेक हो रहा है।
ये six plus one point five five तो सिक्स पॉइंट फाइव फाइव थोड़ी ना होगा बेटे, ये होगा सेवन पॉइंट फाइव फाइव परसेंट। ठीक है, ये था पहला क्वेश्चन प्रैक्टिस मैन आपके आरटीपी का। थोड़ा सा टाइम ले लिया क्योंकि मुझे कुछ समझाना था, हम अब आगे चल रहे हैं। और ये रहा क्वेश्चन नंबर टू, ये इजी था, ये तो रिपीट क्वेश्चन है। हम्म, देखते क्या है। The following data is available for NNTC limited. Face value of bond दिया हुआ है हजार रुपए, कूपन रेट है साढ़े सात परसेंट, मैच्योरिटी है आठ साल, रिडेम्पशन वैल्यू एक हज़ार आठ परसेंट। ठीक है, करंट मार्केट प्राइस निकालना है। करंट मार्केट प्राइस निकालना मतलब आपको इंट्रिंसिक वैल्यू निकालना पड़ेगा। एक हज़ार का साढ़े सात परसेंट कितना होगा, पचहत्तर रुपये, और लास्ट में कितना मिलेगा, एक हज़ार पचहत्तर। डिस्काउंटिंग किससे करना, आठ परसेंट से, तो ये आ गया करंट मार्केट प्राइस। इस क्वेश्चन में किसी बच्चों को प्रॉब्लम नहीं जा सकती, किसी भी स्टूडेंट को जो नवंबर अटेम्प्ट है जिनका इस क्वेश्चन में दिक्कत नहीं जानी चाहिए। अच्छा, अल्टरनेटिव उन्होंने ये भी किया, हम वाई टी एम का फॉर्मूला लगाते थे ना, Y T M is equal to I plus R V minus current, R V minus current divided by number of years, और R V plus current market price divided by two. तो भाई साहब वो बोलते हैं कि देखो ये तो मालूम है, ये भी मालूम है, ये भी मालूम है, ये भी मालूम है, ये भी मालूम है, बस करंट मार्केट प्राइस को एक्स रख कर दीजिएगा। ठीक है, थोड़ा सा वेरिएशन आएगा, थोड़ा सा अंतर आएगा, पर ठीक है चल जाएगा। तो ये 970 आया, ये 969.7 आ गया। ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं, करंट मार्केट प्राइस तो आसानी से निकलेगा। दूसरा मांगा है, बोले ड्यूरेशन, ड्यूरेशन तो याद है, ड्यूरेशन कैसे निकाला करते थे, ये निकलेगा ड्यूरेशन। ड्यूरेशन में क्या करते थे, ड्यूरेशन में बस ये कैश फ्लो लिखा आठ परसेंट, मतलब वाई टी एम से डिस्काउंटिंग करोगे तो ये डिस्काउंटिंग आ गया। अब हम इसका वेटेड एवरेज करते थे, प्रपोर्शन किया, हम बिना प्रपोर्शन के भी काम कर सकते। प्रपोर्शन कैसे किया, this divided by this, this divided by this, और इसको वन से मल्टीप्लाई किया, इसको टू से मल्टीप्लाई किया, इसको थ्री से मल्टीप्लाई किया, इसको फोर से मल्टीप्लाई किया, और ये आ गया ड्यूरेशन। क्या कहता है ड्यूरेशन, क्या होता है, क्या लॉजिक है बेटे, यहाँ समझाने थोड़ा सा मुश्किल है। ड्यूरेशन आपको निकालना आता है। अब ड्यूरेशन के अलावा और क्या मांगा, और उन्होंने मांगा है वॉलेटिलिटी, मतलब मॉडिफाइड ड्यूरेशन। वॉलेटिलिटी ये निकल गया। फॉर्मूला आपको पता है वॉलेटिलिटी का, yes sir, duration D divided by one plus Y T M. तो वॉलेटिलिटी निकला और वॉलेटिलिटी निकला five point eight one. Sir volatility का मतलब, वॉलेटिलिटी का मतलब ये हो गया, अगर सुनना ध्यान से, रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ेगा, discounting rate, rate of interest बढ़ेगा, डिस्काउंटिंग रेट बढ़ेगा या वाईटीएम बढ़ेगा तो बॉन्ड की वैल्यू गिरेगी। It means अगर वाईटीएम एक परसेंट से बढ़ेगा तो बॉन्ड की वैल्यू एक परसेंट नहीं five point eight one percent से गिरेगी। फाइव पॉइंट जितना एक परसेंट से क्या बढ़ेगा, वाईटीएम हम एक परसेंट से बढ़ा दें तो बॉन्ड की वैल्यू 5.81% से गिर जाएगी। अगर वाईटीएम कम होगा तो फिर बॉन्ड की वैल्यू बढ़ेगी, अपोजिट। ठीक है सर, 5.81 टाइम्स हो गया वॉलेटिलिटी का मतलब। अब आगे क्या मांगा है क्वेश्चन में, अगर क्वेश्चन की मैं बात करूं, the expected market price if decrease in required yield 50 basis point. 50 basis points का मतलब सर बॉन्ड की वैल्यू 0.5% से, बॉन्ड की वैल्यू नहीं, यील्ड 0.5% से गिर रहा है तो बॉन्ड की वैल्यू बढ़ेगी। कितने से बढ़ेगी जरा हिसाब किताब कर लेते हैं। 5.81 इंटू 0.5, 2.905% से। तो लिखा है डिक्रीज इन, अगर ये डिक्रीज हो रहा है तो बॉन्ड की वैल्यू जो है वो क्या होगी, इंक्रीज होगी। कितने से, जो करंट मार्केट प्राइस है उससे बढ़ा देना, कितना, 2.905%। तो यही आंसर आ जाएगा। Alternative this portion using bond price as per shortcut method. ठीक है, बात वही है, कोई फर्क नहीं पड़ता। आप दोनों में से, यहाँ उन्होंने कहा बॉन्ड की प्राइस ना उन्होंने दो तरीके से निकाला था, इंट्रिंसिक वैल्यू दो तरह से निकाला, बोले आप ऐसे भी कर सकते हो ऐसे भी कर सकते हो। ठीक है, it means आपने अगर बॉन्ड की वैल्यू वो टेबल से किया है तो ऐसे करना पड़ेगा, फॉर्मूले से किया तो ऐसे करना पड़ेगा, डजेंट मैटर। ठीक है, चले आगे। यस, ये क्वेश्चन नंबर 3, ये भी अच्छा क्वेश्चन है और पोर्टफोलियो का क्वेश्चन है। पोर्टफोलियो में एक्चुअली ना मॉडर्न पोर्टफोलियो से थ्योरी डाला नहीं है, मॉडर्न पोर्टफोलियो थ्योरी से क्वेश्चन ही डाला है। क्वेश्चन सबकी सब कहाँ से डाल दिया, सिस्टमैटिक रिस्क, अनसिस्टमैटिक रिस्क। चलो ठीक है, जो भी है आरटीपी दिया है तो करना तो पड़ेगा। चलो जी देखते क्या है लिखा हुआ है। A study by a mutual fund has revealed the following data.
in respect of this security, security A, security B, security C, और सबका क्या दे दिया, standard deviation, standard deviation, standard deviation, और साथ में क्या दे दिया, कोरिलेशन। ठीक है, बस इतना ही क्वेश्चन है, इतना ही क्वेश्चन है। लिखा है the standard deviation of market, market standard deviation of market है कितना, 15%। ठीक है जी। What is the sensitivity? Sensitivity का मतलब क्या होता है? सेंसिटिविटी का मतलब होता है beta of each stock with respect to market. ठीक है, बीटा का फॉर्मूला पता है क्या? Yes, beta of x is equal to standard deviation of x, standard deviation of market into correlation x और मार्केट। बस लगाते जाएँगे, निकालते जाएँगे। सबसे पहले किसका निकालेंगे? ए का। कैसे निकलेगा? 20 डिवाइडेड बाय 15 इंटू, देख लेते ए का, 20 divided by beta of A point six, point eight. इसी तरह से किसका निकलेगा? बी का। इसी तरह से सी का। कुछ था नहीं। पॉइंट नंबर 2 में what are the covariance among the various, covariance निकालना, कोवेरियंस अब समझना बेटे। सर कोवेरियंस का फॉर्मूला क्या है? दो, beta 1 beta 2 standard deviation of market. Sir बाप रे बाप, सर ये क्या चीज है, भूल गए ये फॉर्मूला। चलो ठीक है सर, थोड़ा बहुत याद दिलाऊं तो दिक्कत नहीं होगी, चलो याद दिलाता हूँ मैं। वैसे एक बात बताऊं, क्या बीटा का फॉर्मूला आपको आता है? हाँ सर, बीटा जैसे हमको किसका निकालना, एक्स का। तो सर ऐसे फॉर्मूला ऐसा होता था, standard deviation of x, standard deviation of market into correlation x और मार्केट। सर ये फॉर्मूला होता था बीटा का, बिल्कुल सही। ठीक है, अब सुनना, अब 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 इंपॉर्टेंट है। पोर्टफोलियो मैनेजमेंट में हमारा ये मानना होता है कि एक्स और वाई के बीच में कोरिलेशन होता है because of market. अगर मार्केट गिरेगा तो एक्स, स्टॉक एक्स भी गिरेगा, स्टॉक वाई भी गिरेगा। मार्केट बढ़ेगा तो मतलब इन दोनों के बीच, एक्स और वाई के बीच में कोरिलेशन नहीं होता है, होता है पर किसकी वजह से, मार्केट। तो अगर मैं कहूं, मैं सीधी सी बात बोल रहा हूं, एक्स का मार्केट के साथ कोरिलेशन, वाई का मार्केट के साथ कोरिलेशन होता है, इसलिए आपस में दोनों का कोरिलेशन होता है। बहुत ज़्यादा मैं डिटेल में समझा नहीं सकता। It means मैं आपसे कह रहा हूं कोरिलेशन एक्स का मार्केट के साथ और कोरिलेशन वाई का मार्केट के साथ आपस में होता, उसकी वजह से दोनों का आपस में कोरिलेशन होता।
ठीक है, ठीक है, बस इसी फॉर्मूले को यूज करूंगा मैं। अच्छा एक बात बताओ, कोवेरियंस का फॉर्मूला मालूम है कि कोवेरियंस एक्स वाई, सर इसका फॉर्मूला ये होता था standard deviation of X, agree? ठीक है सर, यहाँ तक बात समझ में आई। आगे क्या करना, आगे ऐसा है, इसको मैं पहले लिख रहा हूँ correlation X Y into standard deviation of X into standard deviation of Y, agree? और ये कोरिलेशन एक्स वाई यही तो है, तो ये दोनों लिख सकता हूँ क्या? यस, इसकी जगह ये दोनों लिख रहा हूँ, X M correlation Y M into standard deviation of X into standard deviation of Y, ठीक है। डेरिवेशन बताओ, मैं अभी डेरिवेशन करवा रहा हूँ, पर बिना डेरिवेशन के क्या मजा। Standard deviation of, sorry correlation X है, ये स्टैंडर्ड डेविएशन को पहले लिख दूं एक्स को, yes, correlation Y M into standard deviation of Y. अभी तो कोई दिक्कत नहीं है ना आपको। अब कोरिलेशन एक्स एम, तो इसका formula sir correlation X M, मैं आपसे अब, अब सुनो क्या करने जा रहा हूं, अब सुनना, अब इंपॉर्टेंट है। अगर मैं कहता हूं correlation X M into standard deviation of X, अगर डिवाइड कर देता हूं मैं स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ मार्केट और मल्टीप्लाई कर देता हूं स्टैंडर्ड डेविएशन, डिवाइड जिससे किया उसी से मल्टीप्लाई, कोई दिक्कत है क्या? नहीं। Into correlation Y M standard deviation, divide किससे कर रहा हूं स्टैंडर्ड डेविएशन, और मल्टीप्लाई भी कर रहा हूं स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ मार्केट से। अब याद करो, क्या मैंने आपको कुछ बीटा का फॉर्मूला बताया था? Yes, standard deviation of X, standard deviation of market और कोरिलेशन। ये तो क्या बन गए सर, ये बीटा ऑफ एक्स हो गया, और सर ये क्या हो गया, बीटा ऑफ वाई हो गया। और स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ मार्केट का क्या कर सकते हैं हम लोग, स्क्वायर। ये तो आपको पता ही होगा डेरिवेशन में। तो फाइनली फॉर्मूला बन सकता है क्या? हाँ सर बन गया। क्या बना, beta X beta Y standard deviation of market square. अगर मुझे कोवेरियंस निकालना है किसका, एक्स और वाई का, ये क्लास में करवाया हूँ, डिटेल में करवाया हूँ, याद दिला रहा था सर, यहाँ याद दिलाने की जरूरत नहीं है। हाँ बेटे मैं समझता हूँ। तो ये फॉर्मूला है बेटे, बेटे बीटा वन बीटा कोवेरियंस का, कोवेरियंस का फॉर्मूला। तो चलो हम करें क्या, यस सबसे पहले किस किस के बीच में, अब कोवेरियंस किस किस के बीच में, ये तीन स्टॉक है तो कोवेरियंस ए बी के बीच में बनेगा, ए सी के बीच में बनेगा और बी सी के बीच में बनेगा, बात खत्म। ए बी, ए सी और बी सी, ठीक है, ओके सर। तो अब करना क्या है, अब मतलब बीटा ऑफ ए कितना है सर, बीटा ऑफ ए है point eight, beta of Y कितना है वन पॉइंट वन फोर, और standard deviation of market square यहाँ करके करके रख लेते हैं, पंद्रह इंटू पंद्रह दो सौ पच्चीस, बस बात खत्म। करके देखते हैं, point eight into one point one four into दो सौ पच्चीस, तो आंसर आ गया ये दो सौ पाँच पॉइंट टू जीरो। ऐसे ही किसका कर ले, ए सी, ए और C, point eight into point six into दो सौ पच्चीस, एक सौ आठ, और बी सी कर ले क्या, one point one four into point six into दो सौ पच्चीस, one fifty three point nine, that's it, बस हो गया। अगर मैं कहूँ क्या इसका आंसर हो चुका है, यस, पर, आ, इंस्टीट्यूट ने मैट्रिक्स बना रखा, covariance, covariance matrix. Covariance matrix तो कैसे कर रखा है उसने, पहले ए का ए के साथ, ए का बी के साथ टाइम पास कर रखा, आपको ऐसे करना है, ऐसे भी कर सकते हो, पर मेरा सीधा से ए और बी के बीच में कितना है ये, ए और सी के बीच में कितना है ये, और बी और सी के बीच में कितना है ये, बस मुझे तीन ही चीज चाहिए था, बात खत्म। ठीक है सर। आगे क्या मांग रहा है, आगे मांगा what would be the risk of portfolio consisting of all three stocks equally. Risk of portfolio, risk of portfolio मतलब sir standard deviation of portfolio, और तीनों स्टॉक में इक्वल पैसा लगा है, ठीक है, तो हो जाएगा ये। अब फॉर्मूला सुनो क्या होता था, फॉर्मूला ऐसे होता था, अच्छा ये वेरिएंस में बता रहा है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। Standard deviation of A square weight of A square, फिर क्या करते थे, standard deviation of B square weight of B square, फिर क्या होता था, standard deviation of C square into weight of C square. उसके बाद क्या होता था, two into weight of A into weight of B into covariance A B, फिर two into weight of A into weight of C into covariance A C, याद करो कोवेरियंस बी सी, यही होता था, ये फॉर्मूला है। अब standard deviation of A square, ये दिख रहा है चार सौ, नहीं यार चार सौ तो कोवेरियंस है, हाँ चार सौ ही तो होगा, ये स्टैंडर्ड ट्वेंटी तो ये चार सौ, और वेट मतलब one by three, one by three square, तीन सौ, ये लो अठारह, अठारह इंटू अठारह, अठारह इंटू अठारह कितना होता है, तीन सौ चौबीस, one by three square, weight हो गया वन बाई थ्री। ऐसे one forty four, one forty four कैसे आया, बारह बारह और वन बाई थ्री। अब सर ये वाला पार्ट क्या है, ये वाला पार्ट बेटे देखो उन्होंने क्या किया, ध्यान से देखना बिल्कुल, टू तो लिखा, टू लिखा, उसके बाद ये कोवेरियंस, ये कोवेरियंस, ये कोवेरियंस तीनों लिखा है, दो सौ पाँच, एक सौ आठ, वन फिफ्टी थ्री, और वेट ये भी वन बाई थ्री है, ये तो इन दोनों को क्या कर दिया स्क्वायर, तो ठीक है दो सौ पाँच, वन बाई थ्री स्क्वायर, फिर टू इंटू एक सौ आठ, वन बाई थ्री स्क्वायर, फिर टू इंटू, मतलब शॉर्टकट से किया, आप ऐसे भी कर सकते थे, तो उन्होंने फटाफट से काम कर दिया, ठीक है। तो ये क्या आ गया सर, ये आ गया मेरा पोर्टफोलियो का रिस्क इनवेरिएंस। इसमें हम स्टैंडर्ड डेविएशन नहीं दिखा रहे, और वैसे भी ना जब भी क्वेश्चन में total risk, systematic risk, unsystematic risk आएगा तो आप जो आंसर दिखाओगे वो वेरिएंस में ही दिखाओगे, ठीक है सर। इसके अलावा क्या बोल रहा है, beta of portfolio consisting of equal investment, ठीक है, बीटा ऑफ पोर्टफोलियो निकाल लेते हैं। बीटा ऑफ पोर्टफोलियो, ये beta of A, beta of B, beta of C equally weighted है, तो बीटा ऑफ पोर्टफोलियो आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद क्या मांगा, टोटल रिस्क, टोटल रिस्क तो ये निकल ही गया था हमारा कितना, दो सौ point two four four total risk. Systematic risk निकाल सकते हैं, सिस्टमैटिक रिस्क का फॉर्मूला क्या था, beta standard deviation of market square, beta square standard है, बीटा स्क्वायर और standard deviation of market square. ये क्या है सिस्टमैटिक रिस्क। लॉजिक क्या था, लॉजिक ये था कि मार्केट मान लो, मान लो पोर्टफोलियो का बीटा है टू, मान लो पोर्टफोलियो का बीटा टू, तो मार्केट दस परसेंट से बढ़ेगा तो भाई पोर्टफोलियो तो बीस परसेंट से बढ़ना चाहिए, तो दस इंटू टू, बस यही तो है और कुछ नहीं। तो यहाँ स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ मार्केट आपको पता ही है कितना है, ये पंद्रह, और बीटा ऑफ पोर्टफोलियो है तो ये कौन सा है, ये है सर सिस्टमेटिक रिस्क। तो टोटल में से सिस्टमेटिक माइनस किया तो क्या आ जाएगा, अनसिस्टमेटिक रिस्क आ जाएगा, सिंपल। तो अच्छा क्वेश्चन था, देखा जाए तो बेहतरीन क्वेश्चन है ये। बस थोड़ा सा डेरिवेशन वगैरह पे मैं चला गया था इस क्वेश्चन में गलती से, ये वाला डेरिवेशन पे beta A into beta B into standard deviation of market square पर जरूरत नहीं है डेरिवेशन का। चलो जी अगले क्वेश्चन पे चले क्या, यस सर अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, और ये भी अच्छा क्वेश्चन है देखा जाए तो।
हाँ जी, ये रहा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर। और क्वेश्चन नंबर फोर में कुछ खास बात है नहीं। देखा मिस्टर अभिषेक, ये भी पोर्टफोलियो क्वेश्चन है। Mister Abhishek is interested in investing two lakhs for which he is considering the following three alternatives. तीन अल्टरनेटिव्स है। या तो दो लाख सारा की सारा पैसा म्यूचुअल फंड एक्स में इन्वेस्ट कर दे, पूरा दो लाख एक्स में, या तो पूरा की पूरा दो लाख रुपए वाई में, पर ये डाइवर्सिफिकेशन नहीं है। तीसरा अल्टरनेटिव क्या बता रखा है, एक लाख बीस हजार रुपए एक्स में और अस्सी हजार रुपए वाई में। तो एक लाख बीस हजार डिवाइडेड बाय दो lakh, sixty percent in X and forty percent in Y. यही हुआ question. Average return earn by mutual fund X, expected return of X पंद्रह percent, expected return of Y fourteen percent. R F कितना दिया है टेन परसेंट और आर एम कितना दिया है बारह percent. Expected return of X, Y, R F, R F और आर एम दिए तो कहीं ना कहीं सी ए पी एम तो पूछेगा। अब कोवेरियंस मैट्रिक्स दे रखा है जो पहले दिया था ना वह, ठीक है। एक्स का एक एक्स के साथ कोवेरियंस, तो ये तो वेरिएंस हो गया, ये एक्स का वाई का और ये मिक्स, मिक्स का मतलब मेरी समझ में नहीं है। मिक्स का मतलब सर, मिक्स का मतलब एक्स और वाई मिलाकर, अगर एक्स और वाई मिलाकर कोवेरियंस दिया हुआ है तो दिक्कत की बात है, यहाँ मिक्स नहीं बोलता है, एक्स एक्स और वाई का कोवेरियंस तो ये दिख रहा है, एक्स का वाई के साथ कोवेरियंस तो ये है, और तो फिर ये क्या है सर, ये मिक्स का मतलब जिसमें सब कुछ हो, और इसी को हमें क्या मानना पड़ेगा, market. You are required to calculate variance of return from X, Y और market. Variance of return, sir variance का मतलब एक्स का variance standard deviation square, variance X का एक्स के साथ, तो ये तो दिख रहा है, ये वेरिएंस ऑफ एक्स है, ये वेरिएंस ऑफ वाई है और ये वेरिएंस ऑफ मार्केट है, बात खत्म। मांगा क्यों मेरे ये समझ में नहीं आया आज तक। इस क्वेश्चन में वेरिएंस मांग रहा है, वेरिएंस का मतलब यही तो वेरिएंस है एक्स का एक्स के साथ, this is variance. अगर मैं सीधी सीधी बात बोलूं तो आंसर क्या है, आंसर दिख रहा है, एक ये आंसर हो गया, एक ये आंसर हो गया, एक ये आंसर हो गया, <coughs> यही दिया है चार हज़ार आठ सौ और फोर टू फाइव जीरो और three point one double zero, बात, बात खत्म। पहला पॉइंट मांगा ही क्यों ये समझ में नहीं आया, ठीक है सर। दूसरा हो सकता काम का, एक तो क्या निकालना, पोर्टफोलियो रिटर्न निकालना है, और क्या निकालना है, बीटा निकालना है। बीटा किसका, सभी का होगा। पोर्टफोलियो वेरिएंस निकालना है, पोर्टफोलियो का वेरिएंस मतलब रिस्क, पोर्टफोलियो का स्टैंडर्ड डेविएशन भी निकालना है इसमें। पॉइंट नंबर टू अच्छा है। पॉइंट नंबर टू में पोर्टफोलियो का रिटर्न, पोर्टफोलियो का beta, portfolio variance and portfolio का स्टैंडर्ड डेविएशन। तो धीरे धीरे काम करते हैं। हम्म। तो सबसे पहले पोर्टफोलियो का रिटर्न निकालते हैं। कितना वेट है, sixty percent and forty percent. ये सिक्सटी परसेंट फोर्टी परसेंट हम पहले निकाल के रख लिए थे, सिक्सटी परसेंट फोर्टी परसेंट। तो क्या पोर्टफोलियो का रिटर्न निकाला जा सकता है? यस। ये निकला पोर्टफोलियो का रिटर्न पंद्रह परसेंट इंटू पॉइंट सिक्स, पंद्रह परसेंट कहाँ है? एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ एक्स और चौदह परसेंट इंटू पॉइंट फोर, तो ये आ गया पोर्टफोलियो का रिटर्न। बीटा कैसे निकालते? तो बीटा याद है आपको, बीटा का एक फॉर्मूला ये भी होता था, covariance X Y divided by X Y बोलूँगा तो गड़बड़ हो जाएगा, एक्स और market divided by standard deviation of market square. ये बीटा किसका निकलता था? एक्स का। इस तरह भी एक फॉर्मूला होता था, याद है आपको? हाँ सर। अगर इसमें बात करूं, कैल्सी कहाँ है यार, अगर इसकी बात करूं तो मार्केट का तो ये तो थ्री पॉइंट वन डबल जीरो, ये तो नीचे जाएगा ही ना जाएगा, थ्री पॉइंट वन डबल जीरो। अब ऊपर क्या करना पड़ेगा, कोवेरियंस एक्स और मार्केट का, ये एक्स और मार्केट तो ऊपर आ जाएगा कितना, three point three seven zero, beta of X आ जाएगा। ऐसे बीटा ऑफ वाई निकालना पड़ेगा, तो ये तो थ्री पॉइंट वन डबल जीरो नीचे, और वाई और मार्केट, वाई और मार्केट ये दिख रहा है टू पॉइंट एट डबल जीरो। बस बीटा ऑफ एक्स निकला, बीटा ऑफ वाई निकला, तो पोर्टफोलियो का beta weighted average three point three seven zero divided by three point one double zero, तो ये आ गया वन पॉइंट जीरो एट सेवन। ऐसे ही कर ले, two point eight double zero divided by three point one double zero, ये क्या आ गया पॉइंट नाइन जीरो थ्री। और पोर्टफो-, और पोर्टफोलियो का बीटा कैसे निकलेगा, one point zero eight seven into point six M plus point nine zero three into point four M plus M R C, one point zero one three किधर है, नेक्स्ट पेज में होगा। ये निकला, ये पोर्टफोलियो का बीटा आ गया वन पॉइंट जीरो वन थ्री। ठीक, इसके सिंपल था पोर्टफोलियो। अब पोर्टफोलियो वेरिएंस, वेरिएंस का मतलब यार टोटल रिस्क, तो फॉर्मूला आपको पता है, ये क्या है, ये है sir standard deviation of X square, दिख रहा है आपको, ये standard deviation of X square. ये क्या आ जाएगा, standard deviation of Y square, ठीक है, ये एक्स और ये वाई, बस। वेटेड कैसे, इक्वली वेटेड नहीं, सिक्सटी परसेंट फोर्टी परसेंट है, तो चलो काम कर लेते हैं। तो ये निकला पॉइंट सिक्स स्क्वायर फोर्टी ठीक है, ये भी ठीक है, two into this into this into this and बस आ गया, ये आ गया four point four seven two percentage square. लेकिन आपको स्टैंडर्ड डेविएशन भी मांगा है तो स्क्वायर रूट कर दिया तो स्टैंडर्ड डेविएशन आ गया, कुछ था नहीं इस क्वेश्चन में। ओके सर, आगे क्या मांगा है? आगे मांगा है expected return, systematic risk, unsystematic risk. अब सवाल है कि सर एक्सपेक्टेड रिटर्न तो दिया तो फिर मांगा क्या है? बेटे अब यहाँ आपको शायद सी ए पी एम से मांगा होगा, C A P M capital asset pricing model. C A P M याद है आपको? Yes, R F plus beta R M minus R F. R F कितना है? पोर्टफोलियो का रिटर्न, यहाँ पोर्टफोलियो का बीटा आ जाएगा, R M minus R F तो ये हो गया, ये ट्वेल्व पॉइंट जीरो थ्री आ गया, एक्स का ट्वेल्व पॉइंट वन सेवन आ गया, वाई का, ठीक। सिस्टमैटिक रिस्क है, सिस्टमैटिक रिस्क निकाल लिया। सिस्टमैटिक रिस्क का फॉर्मूला क्या है? Beta square standard deviation of market square. Beta मालूम है, standard deviation of market square भी मालूम है, तो फिर तो यहाँ सिस्टमैटिक रिस्क निकल ही जाएगा। यस, और टोटल रिस्क में से सिस्टमैटिक माइनस करोगे, टोटल रिस्क ये है, उसमें से क्या माइनस करोगे? सिस्टमैटिक, तो क्या आ जाएगा? अनसिस्टमैटिक। क्या क्वेश्चन रिपीट किया गया आरटीपी में? यस। क्या मुझे ज़्यादा समझाने की ज़रूरत है? नहीं। इस क्वेश्चन में मैं क्या समझाऊं, बस मिक्स को मार्केट बोलते हैं, बाकी तो ये अगर आपने क्लास किया होगा ढंग से तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि ये क्वेश्चन ना बने। सर इसके बाद क्या है? इसके बाद चलते हैं आगे, तो इसके बाद Sharpe ratio, Treynor ratio, alpha, ठीक है, ये तो आपका वो हो गया। सुनो, शार्प रेशियो का फॉर्मूला क्या था? हम कहते थे expected return minus R F divided by standard deviation of expected X. हम कहते थे यार ये जो आप ज्यादा कमा रहे हो कितने रिस्क पे कमा रहे हो, this is Sharpe ratio. Base क्या होता था? रिस्क। इतने रिस्क पे एक्सेस कितना कमा रहे हो। इसी के अलावा ट्रेनर क्या होता था? ट्रेनर, इसमें भी एक्सपेक्टेड रिटर्न जो कमा रहे हैं आर एफ से डिवाइडेड बाय, बस यहाँ क्या होता था? बीटा ऑफ एक्स। यहाँ जो रहते थे टोटल रिस्क लेते थे, जबकि ट्रेनर बोलता था वो कौन सा रिस्क, वो बोलता था सिस्टमेटिक रिस्क पे बात करना बेटे, बीटा पे बात करना, बस बात करना। और अल्फा बोलता था, अल्फा जेंसन अल्फा कैसे निकालते थे? अल्फा में हम कहते थे यार एक्सपेक्टेड रिटर्न हम कितना कमा रहे हैं और हमें कितना कमाना चाहिए रिस्क के हिसाब से। एक्सपेक्टेड रिटर्न मतलब सी ए पी एम, ये एक्सपेक्टेड, ये सी ए पी एम वाला ये यहाँ से माइनस करते थे, ये क्या करते थे? अल्फा। इसमें ना हम म्यूचुअल फंड का परफॉर्मेंस चेक करते थे इन सब चीज़ों से, बस वही काम किया होगा इन्होंने, और क्या किया।
ये देखो mutual fund X expected return minus R F divided by यहाँ क्या ले लिया, स्टैंडर्ड डेविएशन। ये स्टैंडर्ड डेविएशन है, स्क्वायर रूट है, मतलब स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल लेना इसका। इसी की तरह से ट्रेनर रेशो कैसे किया होगा, ट्रेनर में बेस क्या लिया होगा, बीटा, और अल्फा में क्या किया होगा, जो दिया था, और ये कौन सा वाला रिटर्न है, सी ए पी एम वाला। तो यहाँ गया कि हमने, हमें कितना कमाना चाहिए था और हमने कितना कमाया, अगर हमने ज़्यादा कमाया तो हमारा परफॉर्मेंस अच्छा। तो अगर मैं इस क्वेश्चन की बात करूं, इस क्वेश्चन के लिए बच्चे परेशान थे, पर इस क्वेश्चन में ऐसी कोई बात नहीं, और पहले से ये बुक में क्वेश्चन है, तो ऐसी कोई बात नहीं है कि आप परेशान हो, ठीक है। चलिए जी आगे, पोर्टफोलियो खत्म। जी सर, ये वाला क्वेश्चन म्यूचुअल फंड का, ये भी अच्छा क्वेश्चन है। लिखा there are two mutual fund, एक है डी म्यूचुअल फंड और एक है K mutual fund, each having close ended equity scheme. Closed ended, close ended का मतलब सर क्या हुआ, मतलब ओपन एंडेड क्लोज एंडेड मतलब नहीं समझा सकता अभी। एनएवी दे रखा है, डी म्यूचुअल फंड का एनएवी है सत्तर रुपये इकहत्तर पैसे, नाइन्टी नाइन परसेंट इक्विटी और रिमेनिंग कैश। ऐसे के म्यूचुअल फंड है sixty two point five zero, ninety six percent equity और बैलेंस क्या है, कैश। ठीक है जी। इसके अलावा इन्होंने ये कुछ दिया, कुछ शार्प रेशो, ट्रेनर रेशो इसमें भी दे दिया है, और स्टैंडर्ड डेविएशन, ठीक है, पता नहीं क्यों। There is no change in portfolio during the next month and annual average cost three rupees per unit for the scheme of both the mutual fund. Share market goes down by five percent, share market, market गिर रहा है, तो सर बीटा याद है? हाँ सर, अगर मार्केट गिरेगा तो म्यूचुअल फंड भी गिरेगा। अगर बीटा पता लग गया तो मार्केट दस, मान लो बीटा टू है तो मार्केट दस परसेंट से गिरेगा, तो म्यूचुअल फंड जो है वो बीस परसेंट से गिरेगा, ये मतलब है। ठीक है सर, यहाँ तक तो है। कैलकुलेट एक्सपेक्टेड एनपीवी, ठीक है, मार्केट गिरेगा तो एनपी, एनएवी भी तो गिरेगा, बस हमको इसके लिए क्या ढूंढना पड़ेगा, बीटा ढूंढना पड़ेगा, और बीटा के लिए ही तो ये सब कुछ दिया है। लेकिन अब ये जो एनएवी है इसमें कुछ इक्विटी पोर्शन है, कुछ कैश पोर्शन है। कैश पोर्शन का रिलेशन नहीं होता मार्केट के साथ, उसमें फ्लक्चुएट नहीं होता, इक्विटी पोर्शन में होता, तो हमको अलग-अलग करना पड़ेगा। देखो किस तरह से अलग किया। एनएवी इकतीस दिसंबर दो हज़ार कितना है, सत्तर रुपये इकहत्तर पैसे, सत्तर रुपये इकहत्तर पैसे इंटू नाइन्टी नाइन परसेंट क्या है, ये हो गए इक्विटी एलिमेंट हो गए और ये कैश। इसी तरह ये भी किया, ये इक्विटी एलिमेंट, ये कैश एलिमेंट, ठीक है। अब हमें क्या ढूंढना पड़ेगा, हमें ढूंढना है सर जी बीटा। अब बीटा कैसे ढूंढे समझ में नहीं आया, बस बीटा ढूंढा और हमारा काम हो गया। अब बीटा कैसे ढूंढा जाए, तो एक तो दिया है शार्प रेशियो, इसका फॉर्मूला मालूम है ना, आर एफ मालूम है क्या, नहीं कोई बात नहीं, स्टैंडर्ड डेविएशन, तो ये निकल जाएगा। सुनो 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 बैठे, हो गया हो गया, ये टू है, ये पता है हमको, यस, ये भी पता है, यस, तो ये दोनों निकल जाएगा। और फिर ट्रेनर लगाएंगे तो वहाँ expect return minus R F, यहाँ क्या हो जाएगा बीटा, और यहाँ ट्रेनर रेशो, ये भी पता होगा, ये भी पता होगा, फिर बीटा निकल जाएगा। और बीटा निकला तो काम खत्म। तो पहले शार्प रेशो से रिस्क प्रीमियम निकलेगा, रिस्क प्रीमियम शार्प रेशो से, और फिर उस रिस्क प्रीमियम को यूज करके हम क्या निकालेंगे, बीटा। वही काम किया, पहले शार्प रेशो यूज किया। इस म्यूचुअल फंड की बात, कितना दिया है टू, ये है रिस्क प्रीमियम और ये स्टैंडर्ड डेविएशन, तो ये मालूम है और ये मालूम है, तो क्या ये वाला निकल जाएगा, यस, और ये निकल गया ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव। और फिर ट्रेनर रेशो यूज किया, फिफ्टीन लिखा, और ये तो हमको मालूम है, तो क्या बीटा निकल गया, यस, बीटा नि-, कितना निकल गया वन पॉइंट फाइव। ठीक ऐसे ही अगले का भी किया होगा के म्यूचुअल फंड, उसमें भी बीटा कितना निकाला one point one zero. One point five का मतलब सर मार्केट गिरेगा पाँच परसेंट से, तो जो म्यूचुअल फंड है उसका इक्विटी पोर्शन है वो गिरेगा डेढ़ गुना ज़्यादा, मतलब साढ़े सात परसेंट से, और यहाँ कितना जाएगा फाइव पॉइंट फाइव परसेंट से। अब हम लोग पूरी तरह से तैयार हैं। हमारे पास कैश कितना था point seven one two point five. Sir कहाँ से निकला ये, ये देखो ना बेटे, हमने कैश अलग किया था ना, point seven one two point five. और क्वेश्चन में लिखा है there is no change in portfolio during the next month and average annual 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 लिखा, annual average cost rupees three per unit for the scheme. और ये तो हमें एक माह बाद का निकालना, तो एक महीने तीन रुपए है एक यूनिट पे खर्चा एक साल का, तो एक माह का कितना three by twelve, point two five, point two five, point two five minus हो जाएगा खर्च, तो यहाँ कैश कितना बचा पॉइंट फोर सिक्स, यहाँ कैश कितना बचा टू पॉइंट टू फाइव। अब एन ए वी निकाल लेंगे। शुरू में एन ए वी कितना था सत्तर रुपये, कितने परसेंट से गिर जाएगा साढ़े सात परसेंट, तो सत्तर minus seven point five percent, तो यहाँ गया sixty four point seven five, और साठ minus five point five percent fifty six, और ये हो गया कैश, इन दोनों को मिलाकर क्या निकल जाएगा एन ए वी। अच्छा क्वेश्चन है, कुछ नया क्वेश्चन नहीं है, ये क्वेश्चन पहले से है बुक में।
चलो जी, अब किस पे आ जाते हैं, अब आ जाते हैं हम लोग डेरिवेटिव्स। ठीक है, तो डेरिवेटिव समझने की कोशिश करते हैं। डेरिवेटिव में क्या खास बात था, लिखा हुआ है। ये क्वेश्चन नया है थोड़ा सा। Mister S G sold five five four month Nifty match future on first Feb to for rupees nine lakh. Sold कर दिया नौ लाख रुपए का five Nifty future. At the time closing, at the time of closing of trading on the last Thursday May, ठीक है, एक्सपायरी है मई में, इंडेक्स जो है वो इक्कीस सौ रुपये हो गया बोले। ठीक है, बात कब की है, फेब, कब के लिए बात हो रही है, मई के लिए। और यहाँ कितना हो गया बोले इंडेक्स ट्वेंटी वन हंड्रेड हो गया। ठीक है ना भाई, कितने में बैटिंग किया था ये नहीं मालूम। कॉन्ट्रैक्ट मल्टीप्लायर कितना है, seventy five. Based on the above information calculate the price of one future contract on first Feb. यहाँ के लिए का प्राइस बताओ बोले, बैटिंग किस पे किया है, चलो कर लेते हैं। कितना रुपए में बैटिंग हो रहा है, नौ लाख। टोटल कितने कॉन्ट्रैक्ट है, फाइव, तो एक कॉन्ट्रैक्ट कितने का, एक लाख अस्सी हजार, बस हो गया एक लाख अस्सी हजार का। कितना रुपए निफ्टी का प्राइस था, कितने रुपए के लिए बैटिंग किया था, क्योंकि हमें प्रॉफिट लॉस निकालने के काम आएगा। तो डिवाइडेड बाय एक में पचहत्तर, तो एक निफ्टी कितने का निकल जाएगा, एक लाख अस्सी हजार डिवाइडेड बाय सेवेंटी फाइव, चौबीस सौ, ये लो। और कौन सा शॉर्ट पोजीशन, हमने कहा था यहाँ कि चौबीस सौ से कम हो जाएगा। ये प्राइस कब का है, ये प्राइस यहाँ का नहीं है, ये प्राइस भी मई का है, ये प्राइस भी मई का। हम ये कह रहे हैं कि चौबीस सौ से कम हो जाएगा मई में। करंट निफ्टी नहीं है, मैं फिर से बोल रहा हूँ, ये निफ्टी कब का, ये मई के लिए है, लेकिन इस पे बैटिंग कब हो रही है आज, कि मई का जो निफ्टी है, मई के लिए जो बैटिंग चल रही है वो चौबीस सौ से कम हो जाएगा। और वाकई कितना हो गया, इक्कीस सौ हो गया, हमें तो प्रॉफिट हो गया। पर ठीक है, हमसे क्या मांगा था, price of one future contract, one future contract का प्राइस है वो एक लाख अस्सी हजार है, बात खत्म हो गई। दूसरा, आप सुनना ध्यान से, ये निफ्टी कब का है, ये मई का है, मई का ट्रेड कब हो रहा है, आज हो रहा है मई के लिए। इस दिन का निफ्टी कुछ और हो सकता है, याद है ना यार, हम एफ निकालते थे, एफ कैसे निकालते थे, एस वन प्लस इस तरह से कुछ करते थे ना।
Approximately Nifty Sensex on first Feb 2020, बोले जो फर्स्ट फेब 2020 को कितना दिख रहा है, चौबीस सौ रुपये। If the price of future contract on same date was theoretically correct, बोले ये जो है ये थियोरेटिकली करेक्ट है on the same date, risk free rate of interest and dividend 9% and 6%। अच्छा एक बात बताऊं, मैं आपको थियोरेटिकली एफ फ्यूचर निकालने की बात करता था तो आप कैसे निकालते थे सर? ऐसे निकालते थे, F is equal to S E, अच्छा ये तो countries E minus D multiply किससे करेंगे, टी से। तो बोले मान लो ये जो 2400 है ये थियोरेटिकल है, ये यही है और ये सब गिवन है, तो क्या एस निकल जाएगा? यस। मंथ कितना है, 4 महीने पहले, तो चलो इसको क्या ले लेते हैं, एस जीरो को एक्स ले लेते हैं। तो बस 2400 ये दिया है, अगर मैं इक्वेशन बनाने की कोशिश करूं, 2400 is equal to X point zero nine, point zero nine minus point zero six into four by twelve, zero point zero one. X की वैल्यू निकाल लीजिएगा। तो एक्स की वैल्यू अगर अच्छा इन्होंने कंटिन्यूसली कंपाउंडिंग नहीं ले रखा है, मेरे ख्याल से कंटिन्यूसली कंपाउंडिंग लेना चाहिए था, पर ठीक है नहीं लिया है तो मैं कुछ नहीं कर सकता, सिंपल नॉर्मल कर लेते, डिवाइड कर लिया उन्होंने, सीधा यहाँ मल्टीप्लाई होता तो उसको डिवाइड कर लिया, तो ये आ गया 2376। 2376 क्या आया, एस, जिससे एफ निकला, और एफ किस्मत से कितना निकला है, 2400। उसका ये मानना है कि जो थियोरेटिकल है और वही एक्चुअल है, दोनों एक ही, ठीक है। मैक्सिमम कॉन्टेंगो आ बैकवर्डेशन, सुनना ध्यान से सर, ये कॉन्टेंगो आ बैकवर्डेशन क्या है, सुनो। आज एस कितना, एस, एस का मतलब आज का प्राइस, मान लो मन से बोल रहा हूं, आज मान लो 1000 है, तो 3 महीने बाद के लिए, 4 महीने बाद के लिए ट्रेडिंग कितने पे हो रही है, 1200 पे, ज़्यादा में ही होगी। तो अगर फ्यूचर प्राइस ज़्यादा है, फ्यूचर प्राइस ज़्यादा है तो हम कहते हैं कि यार मार्केट ना बढ़ रहा है, सीधा बदला बोलते हैं इसको, सीधा बदला, 200 रुपये ज़्यादा है स्पॉट प्राइस से, फ्यूचर प्राइस 200 रुपये ज़्यादा, सीधा बदला, इसको बोलते हैं कॉन्टेंगो। लेकिन बात यह है कि अगर ये 1200 रुपये ना होकर अगर ये होता 800 रुपये, फ्यूचर प्राइस कम है, स्पॉट प्राइस ज़्यादा है, तो ऐसे मार्केट को बोलते हैं बैकवर्डेशन, उल्टा बदला। लेकिन ना आपको ना इसके लिए एक फॉर्मूला है, एस माइनस एफ।
तो सर अगर 1000 माइनस बारह सौ करोगे तो ये तो माइनस में आएगा दोस्तों। यस, इसी को ये जो 200 है ना, एस माइनस, इसको बेसिस बोलते बेसिस। अगर ये माइनस में आया तो कॉन्टेंगो, फ्यूचर प्राइस ज़्यादा कॉन्टेंगो। अगर एस माइनस एफ और यहाँ प्लस में आया 200, इसका मतलब क्या है, प्लस में आया तो फ्यूचर प्राइस जो है वो कम है, तो उल्टा बदला, इसको बोलते हैं बैकवर्डेशन। बस और कुछ नहीं किया होगा इसने, देखते कहाँ लिखा ये है। To determine whether the market is contango or backwardation, first we shall compute basis, basis S minus F. If basis is negative, ये देखो ये नेगेटिव आया, basis is negative, the market is said to be contango. When it is positive, then market is said to be backwardation. Since current spot price कितना है 2400 एंड निफ्टी इंडेक्स कितना है 2376, ये स्पॉट प्राइस है 2376, S minus F, S कितना है स्पॉट प्राइस, ये तो 2376 होना चाहिए और ये 2400 होना चाहिए, ये होना चाहिए ना भाई, पता नहीं क्या क्या कर रहा है। ठीक है 24, और ये कॉन्टेंगो होगा, कॉन्टेंगो मार्केट, ठीक है, क्योंकि माइनस में है तो कॉन्टेंगो ही होगा। बस ये यहाँ लिखा ना, इसमें के चक्कर में उन्होंने करंट निफ्टी कितना है, अगर हमने तो निकाला ना Nifty two three spot price 2376 और फ्यूचर प्राइस कितना है 2400, तो इन दोनों का बीच का डिफरेंस माइनस में आया तो कॉन्टेंगो, कॉन्टेंगो ही बोल रहा है ये, पर पता नहीं यहाँ 2400 माइनस ऐसा क्यों लिखा है। ठीक है, ठीक है सर, बात खत्म। आगे the pay off of the transaction, pay off तो सिंपल, आपका पोजीशन कौन सा था शॉर्ट, 2400 से कम होगा और कितना होगा 2100, तो 2400 माइनस 2100 कर लीजिए, कितना 375 का फायदा, और कितना कॉन्ट्रैक्ट था बस वो मल्टीप्लाई कर दीजिए, 2400 माइनस 2100 इंटू पाँच इंटू सेवेंटी फाइव, आंसर कितना जाएगा 1,12,500। ठीक है, तो अगर मैं कहूँ इस, अच्छा ये क्वेश्चन प्लीज़ करके जाइएगा, ये क्वेश्चन ना आपको पीएम वगैरह में नहीं मिलेगा, ये क्वेश्चन अच्छा है इसमें। ओके सर, ठीक है सर, आगे चल रहा है। क्वेश्चन नंबर 7 लिखा, rice trader plan to sell दो लाख बाईस हजार K G of rice 3 month.
हमको फ्यूचर में बेचना है कितना, बाईस हज़ार के जी। तो हम क्या चाहें कि प्राइस बढ़ जाए। डर किस बात का है कि प्राइस गिर ना जाए। अगर डर है कि गिर ना जाए तो चलो फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, शॉर्ट पोजीशन लेते हैं, डाउनसाइड बैटिंग करते हैं। प्राइस अगर गिर भी गया कैश मार्केट में तो गिर जाने दो, उधर सस्ता जाएगा पर इधर से हमको पे ऑफ तो मिल जाएगा। यही तो मैंने आपको बताया था। तो स्पॉट प्राइस कितना है, साठ रुपया पर केजी। फ्यूचर इज ट्रेडिंग, कितने में फ्यूचर ट्रेडिंग हो रहा है, फिफ्टी नाइन में। Size of the contract thousand K G, the price is expected to fall, हमको ऐसा लग रहा है कि फिफ्टी सिक्स हो जाएगा three month. Interpret the position of trader in cash market. Since trader has plan to sell, sell करना तीन महीने बाद, तो आपका कैश मार्केट में कौन सा पोजीशन है, लॉन्ग पोजीशन, ठीक है, लॉन्ग पोजीशन है। आप चाहोगे कि बढ़े पर कम हो गया तो since the trader is in long position in cash, he can mitigate its risk, reduce profit by hedging its position and selling. मतलब शॉर्ट पोजीशन किसमें लोगे, फ्यूचर में। सिंपल है और कुछ नहीं है। पॉइंट नंबर टू, एडवाइस कर दिया, इंटरप्रेट कर दिया। अब सुना, अगर, अगर तीन महीने बाद रेट कैश मार्केट में हो जाए फिफ्टी सेवन और फ्यूचर मार्केट में हो जाए फिफ्टी एट, तो बताओ क्या होगा। तो सर जी ऐसा है कि फिफ्टी नाइन से कितना हो गया फिफ्टी एट, और आपका कौन सा पोजीशन है शॉर्ट, तो आपको तो प्रॉफिट हो जाएगा। Fifty nine minus fifty eight into बाईस, आपको बाईस हज़ार रुपये का प्रॉफिट हो गया। पर जो आपका राइस बिकेगा वो बाईस हज़ार के जी कितने के हिसाब से बिकेगा, फिफ्टी सेवन के हिसाब से बिकेगा। इतने का बिकेगा और इतना हमको स्टॉक एक्सचेंज से मिलेगा, टोटल इतना पैसा मिलेगा कितने पे, बाईस हज़ार के जी पर। तो एक के जी का रियलाइज्ड रेट कितना हो गया, फिफ्टी एट हो गया, ठीक है। तो ये क्वेश्चन मैंने ऑलरेडी रिवीजन क्वेश्चन में इसको डा-, डाल रखा है, रिवीजन करवा चुका हूँ इसमें। क्वेश्चन नंबर एट लिखा Citi Bank quotes Japanese, Citi Bank मतलब न्यूयॉर्क में है, ठीक है। तो भाई ऐसा है, न्यूयॉर्क में रेट है जेपीवाई डॉलर एक सौ पाँच। अगर मैं इसको आईएसओ कोड पढ़ूँ तो one yen is equal to एक सौ पाँच डॉलर, लेकिन ये पॉसिबल नहीं है। तो सर फिर ये डॉलर एक डॉलर इज इक्वल टू येन यही दिया होगा, यस, एक सौ पाँच और एक सौ छः रुपये पचास पैसे। ऐसे ही हांगकांग, वहाँ की करेंसी कौन सी है, येन, और वहाँ भी क्या दिया है, डॉलर पर येन।
Zero point zero zero nine zero, zero point zero zero nine three. एक रेट न्यूयॉर्क का है और एक हांगकांग का है। अगर मैं न्यूयॉर्क की बात करूं तो वहाँ कौन सी करेंसी चल रही है? डॉलर। और कौन से डॉलर का रेट दिया, मतलब डायरेक्ट की इनडायरेक्ट? इनडायरेक्ट कोट, इतना तो पता है। हमारे यहाँ dollar one is equal to rupees लिखते हैं ना, डॉलर वन, तो वो डायरेक्ट कोट है। पर रुपीज़ हमारे यहाँ की करेंसी रुपीज़ और रुपीज़ वन करके लिख रहे हैं तो वो क्या हो जाएगा? रुपीज़ का ही रेट लिख रहे हैं तो वो क्या हो गया? Indirect quote. New York में क्या चलता है? डॉलर, और डॉलर का ही रेट दिया तो ये कौन सा कोट है? Indirect quote. Hong Kong की बात करो, वहां क्या चलता है? येन, और येन का ही रेट दिया तो दोनों ही जगह कौन सा कोट है? इनडायरेक्ट कोट है। तो पता नहीं पॉइंट नंबर वन से मैं बहुत ज़्यादा खुश नहीं, ये आप पढ़ लीजिएगा क्या दिया हुआ। मेरे ख्याल से ये इनडायरेक्ट कोट है न्यूयॉर्क में, और ये भी इनडायरेक्ट कोट है कहाँ? जापान में। ठीक है, तो आप पॉइंट नंबर ए मेरे बहुत ज़्यादा समझ में नहीं आया कि प्रैक्टिस मैनुअल क्या लिखना चाहता है। क्या कोई पॉसिबिलिटी आर्बिट्रेज की? हाँ, आर्बिट्रेज कैसे करते? एक जगह से खरीदते दूसरी जगह बेचते, लेकिन प्रॉब्लम क्या है, कोट अलग अलग है। तो चलो इसको ठीक ठाक करते हैं। इसको पहले मैं चेंज करता हूँ, इसको डॉलर पर येन बना लूँ क्या, वन से डिवाइड कर देते हैं। लेकिन याद है वन से जब ये वन से डिवाइड करते हैं ना, आस्क बिड हो जाता है, बिड आस्क हो जाता है। वन डिवाइडेड बाय एक सौ छः point five zero, zero point zero zero nine three nine ले लेते हैं, और वन डिवाइडेड बाय एक सौ पाँच, zero point zero zero nine five two. ठीक है, और ऐसे ही क्या कर लेते हैं, येन पर डॉलर यहाँ वन से डिवाइड करते हैं, one divided by point double zero nine three, one zero seven point five two five three ले लो, one divided by point double zero nine zero, one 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 point one. अब सोचो आर्बिट्रेज कैसे कमाया जा सकता है। पहले मैं इन दोनों रेट को, न्यूयॉर्क ये वाले दोनों रेट को कंपैरिजन करता हूँ कि आर्बिट्रेज पॉसिबल है कि येन खरीदेंगे येन बेचेंगे, यहाँ से खरीद के यहाँ बेचने का तो सवाल ही बनता। कहाँ से खरीद सकते हैं सर? हम यहाँ से खरीद सकते हैं और यहाँ बेच सकते हैं येन। अगर हमारे पास डॉलर है तो हम येन यहाँ से खरीदेंगे और यहाँ बेचेंगे, ठीक। और सर अगर हमारे पास येन है तो हमको डॉलर खरीदना है, यहाँ से खरीद के यहाँ नहीं, यहाँ बैंक हमको डॉलर बेचेगा, सोचते भाई, सोचते आराम से। पहला, डॉलर खरीद सकते हो, एक तो अल्टरनेटिव है, यहाँ से खरीदो 106 का और 107 में क्या कर लो, बेच दो, चल जाएगा, ये भी चल जाएगा, ठीक। तो आर अल्टीमेटली सर आपने तो वही दोनों रेट ले लिया, यस वही दोनों रेट लिया, ठीक है। अब देखते हैं मांग आपके पास है कौन सी currency. If there is an arbitrage opportunity how much would you make profit for, अगर आपके पास येन हो, अगर आपके पास डॉलर हो। चलो हमारे पास येन है, स्टार्ट करें, हमारे पास येन है तो हमें क्या खरीदना है, डॉलर खरीदना है। चलो खरीदते हैं, कहाँ से खरीदेंगे सर, डॉलर यहाँ से खरीदेंगे एक सौ छः रुपये पचास पैसे में, ठीक है। देख लेते हैं, एक लाख डिवाइडेड बाय एक सौ छः रुपये पचास पैसे, इतना डॉलर आ गया। और सर हम यहाँ डॉलर बेच देंगे इंटू एक सौ सात रुपये पॉइंट फाइव थ्री, तो आ गया one double zero nine six seven minus एक लाख डॉलर, एक लाख येन, तो nine sixty seven point one three ये प्रॉफिट हो गया। पर अगर हमारे पास डॉलर है, डॉलर, तो सोच के देखो सर, तो डॉलर है तो हम येन खरीदेंगे। हम येन कहाँ से खरीदेंगे, बैंक येन बेचेगा ना, तो यहाँ से हम येन खरीदेंगे, यहाँ बेचेंगे। चलो देख लेते हैं कितना डॉलर है, हज़ार dollar into point double zero nine three divide हुआ into point double zero nine three nine minus हज़ार डॉलर, तो बचा कितना, नाइन पॉइंट सिक्स सेवन, ये नाइन पॉइंट सिक्स सेवन। बिल्कुल वही चीज़ बता रखा है। अगर आपके पास डॉलर हो तो क्या होगा, अगर आपके पास येन है तो क्या करना, बस उसने बस कहानी लिखकर बताया और मैंने डायरेक्ट कर लिया, ठीक है। आर्बिट्रेज का क्वेश्चन था, सिंपल क्वेश्चन। क्रॉस रेट बताओ भाई, क्रॉस रेट के भी क्वेश्चन आने लगे आजकल एग्जाम में, हद हो गई। एग्जाम में पता नहीं आएगा कि नहीं आएगा, आरटीपी पे दिया तो देखो दिया है, इसको ठीक से लिखेंगे कि सर यस। एक तो दिया येन पर डॉलर एक सौ सात पॉइंट थ्री वन और डॉलर पर पाउंड वन पॉइंट टू सिक्स और डॉलर पर एयूडी ऑस्ट्रेलियन डॉलर ऐसा लिख देता हूँ zero point seven zero. Calculate the cross rate for pound in yen, मतलब क्या मांग रहा है, येन पर पाउंड, येन पर पाउंड, ये तो डॉलर डॉलर कटेगा, येन पर पाउंड, तो ये तो सिंपल हो गया। येन ऊपर होना चाहिए एक सौ सात पॉइंट थ्री वन इंटू नीचे पाउंड होना चाहिए, नीचे पाउंड है इंटू वन पॉइंट टू सिक्स, तो बच्चा हो गया भाई, तो सीधा सीधा आ गया, ये आ जाएगा आपका, ठीक। ऐसे ही क्या मांगा है, calculate the cross Australian dollar in yen, मतलब येन पर ऑस्ट्रेलियन डॉलर, ऊपर येन आना चाहिए एक सौ सात और नीचे ऑस्ट्रेलियन डॉलर आना चाहिए, ये भी इंटू हो जाएगा सीधा, ये भी आ गया आंसर। क्रॉस रेट तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि आपसे ना बने। फिर मांगा है calculate the cross rate for pound, मतलब ऑस्ट्रेलियन डॉलर पर पाउंड। ऊपर क्या होना चाहिए, ऑस्ट्रेलियन ऊपर नहीं है तो वन से डिवाइड करना पड़ेगा, one divided by point seven, नीचे पाउंड होना चाहिए, नीचे पाउंड है इंटू वन पॉइंट टू सिक्स, तो one point two six divided by point seven हो जाएगा सीधा सीधा। नहीं है क्या, देख ले कि भाई क्या चक्कर है। मांगा गया ऑस्ट्रेलियन डॉलर पर पाउंड, हम्म, ये लो भाई ऑस्ट्रेलियन डॉलर पर पाउंड निकाल सकते हो क्रॉस रेट। डॉलर पर ऑस्ट्रेलियन डॉलर दिया है तो क्या वन से डिवाइड करना पड़ेगा? अगर मैं कहूँ इसको धीरे धीरे चलते, धीरे धीरे आराम से, ऊपर क्या होना चाहिए ऑस्ट्रेलियन डॉलर, पर उसके कंपैरिजन में क्या दिया है डॉलर, कोई दिक्कत है नहीं। अब प्रॉब्लम है कि डॉलर के साथ क्या दिया है पाउंड, ये सीधा सीधा निकल जाएगा, मतलब वन डिवाइड किससे करना पड़ेगा पॉइंट सेवन से, और डॉलर पर पाउंड कितना दिया है वन पॉइंट टू सिक्स, तो सीधा आंसर आ जाएगा one point two six divided by point seven, answer कितना आ जाएगा वन पॉइंट एट। सिंपल था ये क्वेश्चन, क्रॉस रेट का सिंपल क्वेश्चन है, ध्यान से करोगे ना तो बन जाएगा। ऐसे ही क्वेश्चन नंबर नाइन बी भी है, वो भी देख लेते हैं। लिखा the current spot exchange rate, ठीक है, करंट स्पॉट एक्सचेंज रेट दिया पाउंड का इतना, और थ्री मंथ फॉरवर्ड रेट बोले इतना हो जाएगा। According to your analysis of the exchange rate you are quite confident, आपको लग रहा है कि एक्सचेंज रेट 1.32 हो जाएगा। फॉरवर्ड मार्केट में क्या रेट चल रहा है वन, तो ठीक है भाई प्रॉफिट कमा सकते हैं। फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कीजिए 1.30 में खरीदने का और 1.32 में बेच देंगे पाउंड, खत्म, दो पैसे का फायदा हो जाएगा, दो पॉइंट जीरो टू डॉलर का। Suppose you want to speculate, speculation ही करने का दिल था मेरा in forward market, then what course of action would be required and what is the expected. Simple है बिल्कुल। If you believe spot exchange rate will be इतना हो जाएगा in three month, you should buy. ये किधर से आ गया, मन से है, अच्छा ये लिखा ठीक है, इतना क्या करोगे, फॉरवर्ड बाय करोगे और फ्यूचर में सेल कर देना, आपको प्रॉफिट कितने का हो जाएगा, बीस हज़ार का। पर अगर किस्मत खराब हुई और रेट 1.26 हो गया और आपने खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट कर लिया था 1.30, तो 1.30 में खरीदोगे और आपको मजबूरी में बेचना पड़ेगा 1.26, तो आपको लॉस हो जाएगा कितने का, चालीस हज़ार का। ठीक है, तो ये फॉरेक्स के तो क्वेश्चन डाले ही नहीं, बड़े सिंपल क्वेश्चन डाला फॉरेक्स के। अच्छा ये क्वेश्चन है भाई फॉरेक्स का, अच्छा क्वेश्चन डाला है। सुनो, इसको हम कैश मैनेजमेंट बोलते हैं, है ना, इंटरनेशनल कैश मैनेजमेंट बोलते हैं। इन्होंने इंटरनेशनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट करके डाल दिया, इंटरनेशनल कैश मैनेजमेंट बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन भी देखते हैं। लिखा है suppose you are a treasurer of X Y Z P L C in the UK. X Y Z है वो टू ओवरसीज सब्सिडरी, दो सब्सिडरी है, one is based, based in Amsterdam and another in Switzerland. सबके पास सरप्लस है कितने दिनों के लिए, 91 डेज के लिए। होल्डिंग कंपनी के पास पाउंड है, स्विस कंपनी के लिए सी एच एफ है और डच सब्सिडरी के लिए पास यूरो है। 91 डेज के लिए है, ठीक है। स्पॉट रेट दिया है पाउंड में कन्वर्ट करने के लिए, और ठीक है पाउंड में कन्वर्ट, चाहो तो आप सी एच एफ को पाउंड में कन्वर्ट कर सकते हो, यूरो को भी कर सकते हो, ये सब रेट दिया है। और इंटरेस्ट रेट कितना अगर हम जमा करें तो कितना मिलेगा इंटरेस्ट, ये भी दे रखा है, पाउंड में जमा करने पे, यूरो में और सी एच एफ में। You have been approach by your banker, where you have been approach, मतलब ये यूके कंपनी की बात हो रही है, इसमें हो क्या रहा सुनना ध्यान से। यूके में यूके कंपनी, मेरी करेंसी कौन सी है, पाउंड। मेरे पास आया एक बैंक, बोलते सुनो सुनो आपकी जो सब्सिडरी है ना, मैंने कहा हाँ है तो उनको भी बुलाओ, उनके पास भी सरप्लस है ना, हाँ मैंने कहा एक के पास क्या है यूरो, एक के पास क्या है सी एच एफ, बोले उनका भी ले आओ और आपके पास तो है ही, और ये सब मिलाकर हमारी बैंक में जमा कर दो, हम आपको ब्याज देंगे। मैंने कहा कितना दोगे, बोले अगर वो वहाँ उनके यहाँ जमा करते तो वो कितना कमा लेते, उतना हम देने को तैयार है। परसेंटेज आप सोचो, आप मुझे बताओ कितना परसेंट। मैंने कहा ठीक है मैं सोच रहा हूँ, मैं ये सोच रहा हूँ अगर वो अपने अपने यहाँ इन्वेस्ट करते तो कितना कमा लेते। तो सबसे पहले बात किसकी कर लेते हैं सर, सबसे पहले बात कर लेते हैं यूरो की, कितना है चौदह लाख पचास हजार। इंटरेस्ट मिलता तो दस लाख और बीस लाख इस रेंज में फंस रहा है यूरो, दो परसेंट कितने दिन का ब्याज नाइन्टी, दो परसेंट नाइन्टी वन डेज का इतना इंटरेस्ट मिलता तो प्रिंसिपल मिलाकर और इंटरेस्ट मिलाकर टोटल इतना हो जाता। और फिर यही पैसा होल्डिंग कंपनी पाउंड में कन्वर्ट करते हैं, मतलब सर किसको पाउंड में, यूरो को हम किस में कन्वर्ट कर रहे हैं, पाउंड में, मतलब यूरो और पाउंड के बीच में ये वाला रेट है।
किसका रेट दिया है? यूरो का रेट दिया है, ये दिया है पाउंड पर यूरो। मतलब सर बैंक यूरो खरीदेगा, यस खरीदेगा तो कौन से वाले रेट पे, इस रेट पे, और स्वैप पॉइंट से तो यहाँ क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। तो चेक करो कितना आ रहा है, तीन महीने बाद point six eight five eight plus point double zero three seven, six eight nine five, six eight nine five. Rate किसका दिया है, यूरो का, करेंसी कौन सी, यूरो, तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो इतना पाउंड मिल जाएगा। और, और किसकी बात करें, C H F, C H F कितना रखा हुआ है, वह इतना, तो ये भी इसी रेंज में फंस रहा है। रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना, पॉइंट फाइव, इतना इंटरेस्ट मिलेगा, इतना सी एच एफ है। अब पाउंड में कन्वर्ट करना है, यहाँ जो रेट दिया है वो क्या दिया है, सी एच एफ पर पाउंड, मतलब बैंक पाउंड बेचेगा, ये वाला rate. Swap point descending order में तो क्या हो जाएगा, minus two point three three two six minus point zero two two eight, two point three zero nine eight. Rate किसका दिया है, पाउंड का है, कौन से आपके पास, सी एच एफ, तो यहाँ क्या हो जाएगा, डिवाइड। ठीक, तो ये हो गया, ये हो गया। और हमारे पास क्या रखा हुआ है, हमारे पास रखा हुआ है पाउंड्स कितना, एक लाख पचास हजार, तो इस रेंज में आ जाएगा। पाउंड का रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना, एक परसेंट, नाइन्टी वन डेज, ये, ये तो ये हो जाएगा। तो टोटल मिलाकर अगर सब लोग अपनी अपनी जगह इन्वेस्ट करें तो लास्ट में कन्वर्ट करने पे पाउंड में इतना पाउंड हो जाता। अब हम कह रहे हैं कि साहब अगर आज ही कन्वर्ट कर लें, तो आज ही कन्वर्ट कर ले तो यूरो चौदह लाख पचास हजार, ये आज का रेट, मतलब ये point six eight five eight पे कन्वर्ट होगा, इतना पाउंड हो जाएगा। सी एच एफ किस पे कन्वर्ट होगा, two point three three two six पे कन्वर्ट होगा, इतना पाउंड हो जाएगा और इतना पाउंड हो जाएगा। ठीक, तो टोटल मिलाकर आज हमारे पास इतना पाउंड अवेलेबल है, पर ठीक 91 डेज बाद इतना पाउंड अवेलेबल हो जाता तो भाई हम तो इतना ब्याज कमा लेते अगर हम अलग-अलग जगह इन्वेस्ट करते तो इतना ब्याज कमा लेते। तो सवाल ये है कि हमें कम से कम इतना इंटरेस्ट चाहिए और इतना इंटरेस्ट चाहिए, इतना कितने पे, इस अमाउंट पे जो हम इन्वेस्ट करने वाले हैं, ये वाला, ये इंटरेस्ट कितने दिन का, 91 डेज, तो 300, हमें पर एनम बेसिस पे परसेंटेज बता। तो सामने वाली बैंकर से बोलेंगे कि बैंकर साहब आप इतना अगर हमें इंटरेस्ट दे सकते हैं मिनिमम, तो हम दोनों जो सब्सिडरी है ना उसको बोल देंगे कि आ जाओ, आज ही आ जाओ, इस मिनिमम इतना, इससे ज़्यादा मिलेगा तो बहुत अच्छी बात है। ठीक है, तो ये था क्वेश्चन नंबर 10।
अब बात किसकी कर रहे हैं, क्वेश्चन नंबर 11। इसके बाद दो क्वेश्चन और बचे। Two companies A B C limited, X Y Z limited approach D E F, ये क्वेश्चन मेरा करवाया हुआ, इंटरेस्ट रेट गारंटी का क्वेश्चन है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन पहले भी किया हुआ है, एफ आर ए में फटाफट से काम करना, 100 crore after 2 month bank, X Y Z के रेट ऑफ इंटरेस्ट एक साल के लिए, 2 साल के लिए, 3 साल के, ए बी सी। जो डिफरेंस है, क्या इसमें रेट ऑफ इंटरेस्ट ज़्यादा है? यस। एक्स वाई जेड में क्या कम है? यस। तो किसकी वजह से? लोअर क्रेडिट रेटिंग होगा किसका? ए बी सी का। ए बी सी का क्रेडिट रेटिंग खराब होगा, इसलिए रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है? ज़्यादा है, ठीक है। You are required to calculate the rate of interest D E F bank would quote under two into three F R A, 0 2 3, ये वाला मांगा टू इंटू थ्री, ठीक है, यहाँ बीच में एक साल भी होगा। किसका? दोनों बैंक का। तो सबसे पहले एक्स वाई जेड की बात करूँ, एक्स वाई जेड का 2 साल का इंटरेस्ट कितना है? 4.2, और ये वाला कितना है? 4.48। ये वाला निकाल सकते हैं क्या? यस। तो यहाँ क्या किया उन्होंने, ये देखो यहाँ कैसे बनेगा, 1.042 पावर 2 1 प्लस आर, ये इक्वल टू 1.0448 पावर 3। बस सॉल्व कर लिया। क्या यहाँ का रेट ऑफ इंटरेस्ट निकल जाएगा? यस, एफ आर ए में पड़ा होगा 5.04। और ऐसे ही ए बी सी लिमिटेड का कितना निकलेगा? 6.38। ये क्वेश्चन क्यों मैंने स्पीड से करवा दिया? क्योंकि मैंने रिवीजन करवा चुका हूँ इस क्वेश्चन पे अच्छे से, रिपीट करने का कोई मतलब नहीं। आगे बोल रहे suppose bank offer interest rate guarantee, ठीक है, इंटरेस्ट रेट गारंटी, प्रीमियम कितना देना पड़ा? 0.1% of the amount of loan. You are required to calculate the interest rate payable by X Y Z limited if interest rate in 2 years. X Y Z का कितना निकला था? 5.04। हमारा ये कहना है, सामने वाली बैंक ये बोल रही है कि 5.04 से अगर ऊपर चला गया तो आप एक्सरसाइज कर लेना, जो भी डिफरेंस है। दूसरा जिससे मैं ये इंटरेस्ट रेट गारंटी परचेस कर रहा हूँ ना, वो बैंक कह रही है कि सर जी अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट 5.04 से ऊपर चला जाएगा तो जो भी डिफरेंस है हम आपको पे कर देंगे, बात खत्म। और उससे कम होगा तो फिर कोई दिक्कत की बात नहीं, फिर हम आपको और हमारा कोई लेना देना नहीं, ठीक है। तो सीधी सी बात है, 4.50 पे लैप्स हो जाएगा और हम बाहर वाली बैंक को 4.5% के हिसाब से ब्याज दे देंगे। पर अगर 5.50 होगा तो डिफरेंस मुझे उधर से मिल जाएगा, तो नेट मेरे जेब से कितना जाएगा? मेरे जेब से तो 5.04 ही जाएगा, पर प्रीमियम तो जा चुका है। तो टोटल कॉस्ट कितना पड़ा? 4.6, और यहाँ टोटल कॉस्ट कितना पड़ा? 5.14 करोड़, ठीक है। ओके सर, अब बस खत्म, क्वेश्चन नंबर 11 भी खत्म। अब क्वेश्चन नंबर 12 एंड 13 दो क्वेश्चन बचे हुए, दैट्स इट।
Question number twelve, second last question, और ये क्वेश्चन कॉर्पोरेट वैल्यूएशन का क्वेश्चन है, प्रैक्टिस मैनुअल का है, और ना जाने कितने बार इस क्वेश्चन को आपने किया होगा, तो इसमें तो प्रॉब्लम आना नहीं है। देखा, following information is given in respect of W X limited which is expected to grow, बोले ट्वेंटी परसेंट ग्रोथ रहे, रेट रहेगा नेक्स्ट थ्री इयर्स तक। उसके बाद जो ग्रोथ रेट रहेगा वो कितना हो जाएगा, बोले आठ परसेंट, ठीक है, इन परपेचुअल तीन साल तक बीस परसेंट, उसके बाद आठ परसेंट, ठीक है। तो रेवेन्यू दिया, सीओजीएस दिया, ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस, कैपिटल एक्सपेंडिचर, और ये जो डेप्रिसिएशन है ना ये ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस में इंक्लूड है बोल रहा है। ठीक है, during high growth period revenue earning EBIT will grow at twenty percent. आपको पता है ईबीआईटी कैसे निकलता है? Earning before interest and tax. Revenue कितना है, सात हज़ार पाँच सौ माइनस तीन हज़ार माइनस बाईस सौ पचास, तो ईबीआईटी देखा जाए तो अभी बाईस सौ पचास है। Capital expenditure net of depreciation will grow fifteen percent, पंद्रह परसेंट से ग्रो होगा, बाकी सब बीस परसेंट से, और एक capital expenditure net of depreciation कितने परसेंट से, पंद्रह परसेंट से। एंड इंक्रीमेंटल कैपिटल एक्सपेंडिचर, अच्छा normal growth period revenue and EBIT कितना हो जाएगा, आठ परसेंट तीन साल बाद, लेकिन जो incremental capital expenditure will be offset by depreciation during both high growth and normal growth period, ठीक है। नेट वर्किंग कैपिटल भी लगेगा पच्चीस परसेंट ऑफ रेवेन्यू, मतलब अभी भी लगा होगा सात हज़ार पाँच सौ का पच्चीस परसेंट, तो अभी वर्किंग कैपिटल कितना है सर, अभी वर्किंग कैपिटल ऑलरेडी है अठारह सौ पचहत्तर, ठीक। Weighted average cost of capital पंद्रह परसेंट, टैक्स का रेट है तीस percent. Estimate the value, value निकालना फ्री कैश, भाई रेवेन्यू कितने परसेंट से बढ़ाना है, बीस परसेंट से बढ़ाते हैं, सात हज़ार पाँच सौ प्लस बीस परसेंट नौ हज़ार प्लस बीस परसेंट दस हज़ार आठ सौ प्लस बीस परसेंट बारह हज़ार नौ सौ साठ प्लस आठ परसेंट, ठीक है, यहाँ तक। अब यार इतना क्यों बीच में टाइम पास है, सीधा ईबीआईटी बढ़ा दो, ठीक है। ईबीआईटी कितना, बाईस सौ पचास, बाईस सौ पचास प्लस बीस परसेंट सत्ताईस सौ प्लस बीस परसेंट, बत्तीस सौ चालीस प्लस बीस परसेंट, थ्री प्लस आठ परसेंट, ए बी I T हो गया। ए बी I T से क्या माइनस होगा? टैक्स थर्टी परसेंट माइनस करोगे तो अर्निंग आफ्टर टैक्स आएगा, ये तो कर ही लोगे। अब कैपिटल एक्सपेंडिचर माइनस डेप्रिसिएशन, अब कैपिटल एक्सपेंडिचर के लिए कुछ बोला कि वो बोली, वो भी बोले बीस परसेंट, मतलब सात सौ पचास माइनस डेप्रिसिएशन कितना है छः सौ, मतलब ये कितना होगा एक सौ पचास। कैपिटल एक्सपेंडिचर माइनस पंद्रह परसेंट से बढ़ाना, तो एक सौ पचास प्लस कितना परसेंट, पंद्रह परसेंट, ठीक है, प्लस पंद्रह परसेंट, ठीक है, प्लस पंद्रह परसेंट, ठीक है। उसके बाद बोले कैपिटल एक्सपेंडिचर जितना है उतना ही डेप्रिसिएशन है, तो ऑफसेट हो जाएगा, ठीक। वर्किंग कैपिटल भी लगेगा, मेंटेन करना पड़ेगा। अभी वर्किंग कैपिटल कितना अठारह सौ पचहत्तर, रेवेन्यू का पच्चीस परसेंट, मतलब नौ हज़ार का पच्चीस परसेंट, नौ हज़ार का पच्चीस परसेंट, बाईस पचास माइनस अठारह सौ पचहत्तर पहले से, तो वर्किंग कैपिटल कितना लगेगा तीन सौ पचहत्तर प्लस बीस परसेंट चार सौ पचास प्लस बीस परसेंट पाँच सौ चालीस। यहाँ ऐसे नहीं होगा, ये कैसे निकलेगा बारह हज़ार नौ सौ साठ का पच्चीस परसेंट, बत्तीस सौ चालीस वर्किंग कैपिटल यहाँ के लिए, यहाँ देख लो one three nine nine six point eight का पच्चीस percent, three four nine nine point two minus बत्तीस सौ चालीस, तो वर्किंग कैपिटल टू फिफ्टी। ये क्यों होता है ये तो क्लास में ही डिस्कशन होगा ऐसा, ठीक है। तो ये क्या आ गया free cash flow, free cash flow, ये first year second year third year, तो उसका प्रेजेंट वैल्यू आ गया ये। इसके लिए हमको क्या निकालना पड़ेगा टर्मिनल वैल्यू, तो टर्मिनल वैल्यू निकाल रहे हैं हम लोग two six eight zero K O minus G, और जो भी आया तीसरे साल के फैक्टर से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये आ जाएगा। ये तीसरे साल का फैक्टर से मल्टीप्लाई कर रहे थे, इन दोनों को जोड़ देंगे तो क्या आ जाएगा value of firm. Simple easy question था, कॉर्पोरेट वैल्यूएशन का question. And the last question, ये क्वेश्चन क्यों दिया भगवान ही जानता है, ये तो यार बच्चों वाला क्वेश्चन है। किसी ज़माने में हम लोगों ने इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन पढ़ा करते थे, और कहाँ पढ़ते थे, सी इंटर में इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन, वही वाला क्वेश्चन दे रखा है। बस वहाँ बैलेंस शीट बनाना पड़ता था, यहाँ भी बैलेंस शीट ही मांगा है। वहाँ जनरल एंट्री पास करनी होती थी कि यार शेयर कुछ लोग अपनी लाइबिलिटी छोड़ देते थे, वेव ऑफ करते थे, इक्विटी शेयर की वैल्यू कम हो जाती थी, वहाँ हम एंट्रीज करते थे, और यहाँ लाइन लिख कर बताना पड़ेगा बस, और कुछ नहीं। सिंपल क्वेश्चन है। The following is the balance sheet of Grapefruit Limited. देखते हैं क्या क्या।
इक्विटी शेयर है, 14% प्रेफरेंस शेयर है, 13% डिबेंचर है, डिबेंचर इंटरेस्ट है, loan from bank and trade creditors. Land and building है, plant and machinery, furniture, inventory, debtors, cash at bank, preliminary expenses होना ही था, कॉस्ट ऑफ इश्यू, और ये दिक्कत है। और जबरदस्त लॉस है हमारे पास, 525 का लॉस है, मतलब क्या इसमें इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन की जरूरत है? जी। The company did not perform well दिख रहा है एंड सफर्ड साइज, बहुत जबरदस्त लॉस है फ्यू ईयर्स। तो कंपनी को बंद करने की अपेक्षा हम सोच रहे हैं कि क्यों ना उसका फाइनेंशियल रीस्ट्रक्चरिंग कर दिया जाए। करना क्या, बोले इक्विटी शेयर को रिड्यूस कर दीजिए 25, पहले कितने का था 100, 100 से कितना कर दीजिए 25, मतलब ये लोग कितना रुपए अपनी लायबिलिटी कम कर दिया 75। प्रेफरेंस शेयर को भी रिड्यूस कर दीजिए और कितने से कर दिए तो उनका रेट ऑफ कूपन रेट भी कम कर दीजिए, उनका रेट कितना कर दीजिए 50 रुपये, पहले कितना था 100, मतलब 50 रुपये इन्होंने भी छोड़ दिया, हमारा फायदा हो रहा है। डिबेंचर होल्डर भाई साहब आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट 9% कर देंगे और आप इंटरेस्ट ये बोलते हैं हमारा जो इंटरेस्ट एक्रूड है ना 13 से कितना कर दो 9% वो कर दो, और जो इंटरेस्ट है वो हमने वे ऑफ कर दिया, चलो अच्छी बात है। ट्रेड क्रेडिटर्स बोलते हैं हम भी 25% पैसा छोड़ने को तैयार हैं, बहुत अच्छी बात है। ये लो कंपनी इसके अलावा 6 लाख शेयर इश्यू कर रही है, कितने के हिसाब से 25 के हिसाब से करेगी, क्योंकि 25 रुपये ही शेयर का प्राइस हो गया है और जितना भी पैसा सबके सब एप्लीकेशन के साथ आ गया। लैंड एंड बिल्डिंग को रिवैल्यू करके 450 लाख हो गया, पहले लैंड एंड बिल्डिंग कितना दो से, चलो ये तो वैल्यू बढ़िया है, मतलब हमारा फायदा है। प्लांट एंड मशीनरी की वैल्यू गिर गई है, 120 लाख से कम करना है, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स 15 लाख है। For so the impact of financial impact, मतलब अगर मैं होता तो मैं एंट्री बना देता, भाई मुझे तो अकाउंट, हम सीए लोग तो अकाउंटिंग आता है जनरल एंट्री, पर उन्होंने इस तरह से किया, बेनिफिट क्या होगा। तो देखो रिडक्शन ऑफ लायबिलिटी पेबल किस किस में कम हुआ, किस किस चीज़ का हमें फ़ायदा हुआ। एक तो इक्विटी शेयर होल्डर वालों ने 75 रुपये छोड़ा है, तो कितना 600 डिवाइडेड बाय 100, 6 लाख शेयर इंटू 75, 450 लाख रुपए का ये फ़ायदा। प्रेफरेंस शेयर देखें नंबर ऑफ शेयर कितने, 200 डिवाइडेड बाय 100, 2 लाख है और इंटू 50, तो 100 लाख का हमको ये फ़ायदा। इंटरेस्ट 26 लाख का फ़ायदा। और क्रेडिटर लोग भाई साहब क्या बोल रहे थे, कितना परसेंट वेव ऑफ कर देंगे, 25%, तो 25% पचासी लाख का ये फ़ायदा। और लैंड एंड बिल्डिंग की वैल्यू अप्रिशिएट हो रही है, तो टोटल हमारा हमें फ़ायदा कितने का है, 911 लाख। अब इसका यूज करेंगे। सबसे पहले ये जो दिख रहा है ना बेकार दाग, इसको दाग बोलते हैं, इसको राइट ऑफ करना पड़ेगा। राइट ऑफ किया, पीएनएल अकाउंट को राइट ऑफ किया, ये राइट ऑफ किया, प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस राइट ऑफ कर दिया, प्रोविजन फॉर बैड डेट से उसको भी 15 लाख से कम करना, और एसेट की वैल्यू भी 120 लाख, तो 675 लाख रुपए यूज कर लिया। बचा हुआ पैसा कहाँ ट्रांसफर होता है, कैपिटल रिजर्व। एंट्री मारते थे आप लोग, याद होगा, capital reduction account debit to capital reserve, ठीक है, ये इंपैक्ट हो गया। और इसके बाद क्या बनाना है, बैलेंस शीट बनाना है।
ये लो, ये बैलेंस शीट है सर जी। बारह लाख सर शेयर कैसे आए? छः लाख पहले के थे, छः लाख नया शेयर इश्यू किया, पच्चीस के हिसाब से तीन सौ लाख। प्रेफरेंस शेयर का परसेंटेज कम हो गया, पचास रुपये हो गया। कैपिटल रिजर्व आ गया है, नाइन परसेंट डिबेंचर इंटरेस्ट नहीं आएगा, बैंक वाले का है और क्रेडिटर ने अपना कुछ पैसा छोड़ा था। लैंड एंड बिल्डिंग का रिवैल्यूएशन है और यहाँ डेटर से कम हो गया। सर कैसेट बैंक दो सौ अस्सी कहाँ से आया, पहले से कितना था देख लेना, और उसमें जो नया शेयर इश्यू हो रहा है छः लाख इंटू पच्चीस, छः इंटू पच्चीस, एक सौ पचास लाख, ये तो लिखा हुआ ना यार, एक सौ तीस लाख पहले से था और एक सौ पचास लाख और आ गया तो दो सौ अस्सी लाख। ये पागल बैलेंसिंग फिगर क्यों लिख रहा है मुझे समझ में नहीं आता। तो ये क्वेश्चन इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन का है। हाँ एक बात और है कि ये पीएम में डला हुआ है क्वेश्चन, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल नया डाल दिया, पीएम में पहले से। हालांकि इस क्वेश्चन पे मैंने ज़्यादा फोकस इसलिए नहीं किया, मुझे नहीं लगता कि ये क्वेश्चन आना चाहिए हमारे SFM में, एफआर में बनता है। तो सर जी ये था आपका आरटीपी। स्पीड से चलना पड़ा मुझे आरटीपी में क्योंकि कॉन्सेप्ट बहुत ज़्यादा नहीं समझा पा रहा था। आगे रिवीजन का क्या है मैं नहीं जानता, अब देखते हैं, टाइम मिलता तो मैं रिवीजन भी अपलोड करूंगा, पोर्टफोलियो मैनेजमेंट का या सिक्योरिटी एनालिसिस का, दोनों में से कोई एक। ठीक है, थैंक यू, बाय बाय।